नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे एक सीरीज के बारे में, नाम है Vadhuvu. आई है ये Disney plus Hotstar पे। ये एक तेलुगु सीरीज है, हिंदी में भी आप इसको देख सकते हैं। डायरेक्टर हैं पोलूरी कृष्णा। और दोस्तों ये सीरीज एक बांग्ला शो इंदू का रीमेक है। और दोस्तों रिव्यू की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज और मूवीज के रिव्यू के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और इस सीरीज की कहानी है इंदू की कहानी। इंदू की शादी तय होती है, लेकिन ऐन शादी के दिन उसकी बहन उसके फियांसे के साथ भाग जाती है और इंदू की शादी वहां टल जाती है। फिर एक साल बाद एक और लड़के से उसकी शादी तय होती है, लेकिन जब शादी की रस्में शुरू होती हैं उसके बाद से कोई न कोई विघ्न, कोई न कोई बाधा इनके घर परिवार में उत्पन्न होती है। और यहाँ तक कि शादी के बाद जब इंदु ससुराल चली जाती है तो वहाँ भी कुछ अजीबोगरीब, कुछ रहस्यमय घटनाओं का होना जारी रहता है। और इंदु को लगता है कि कोई न कोई उसके पीछे पड़ा है, उसकी शादी से नाखुश है और उसकी शादी के बाद वो उसको परेशान करता रहना चाहता है। तो ये क्या रहस्य है, किस तरह की घटनाएं हो रही थी, क्यों हो रही थी, यही सब कहानी आप इस सीरीज में देखते हैं। दोस्तों इस सीरीज की जो कहानी है वो ठीक-ठाक कही जा सकती है, प्रेजेंटेशन भी इसका ठीक है। और इस सीरीज की शुरुआत एक सस्पेंस के साथ होती है, कुछ सवालों के साथ होती है और ये जो सस्पेंस है इसको आखिर तक कैरी भी किया गया है, तो ये एक अच्छी बात है। यहाँ कुछ ट्विस्ट और टर्न रखे गए हैं जो कि आपको थोड़ा चौंका सकते हैं। और यहाँ जो कहानी है वो एक स्ट्रेट लाइन की कहानी है, कोई सबप्लॉट इसमें आपको नहीं दिखता। कैरेक्टर्स की कहानी है, अलग-अलग कैरेक्टर्स टाइम टाइम पे इंट्रोड्यूस होते हैं और जिस तरह से उनके जो आचरण है, उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं, उसको लेकर के संदेह पैदा होता है या इंदु को लगता है कि ये आदमी हो सकता है कि कुछ साजिश कर रहा हो, तो ये सब देखना ठीक लगता है। लेकिन दोस्तों शुरुआती एपिसोड में जिस तरह से इस कहानी को शुरू किया गया और जिस तरह से कुछ सवाल खड़े किए गए, आगे जाकर के जब ये सीरीज आगे बढ़ती है तो फिर यहाँ फैमिली ड्रामा थोड़ा ज़्यादा हो जाता है और ऐसा लगता है कि जैसे हम कोई टीवी सीरियल देख रहे हैं। हालांकि इस सीरीज़ की लेंथ कम है, लेकिन फिर भी ये सीरीज़ आपको खिंची हुई सी लगती है, बहुत जगहों पर बोर करती है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ शगुन, अपशकुन, इन चीज़ों को लेकर के बहुत सारी बातें होने लगती हैं। शुरू में तो एक दो बार ठीक लगता है वो, लेकिन बाद में वो उबाऊ लगने लगता है। और सबसे ख़राब बात यह है कि जो सस्पेंस है उसका पूरी तरह से यहाँ खुलासा नहीं किया गया है। सीजन दो के लिए कहानी को बीच में छोड़ दिया गया है और ये देखना भी थोड़ा इरिटेटिंग है। तो दोस्तों ये सीरीज़ जो है वो कहिए कि टाइम वेस्ट ही है, बेकार है इसको देखना, क्योंकि कुछ चीज़ें तो हैं जो आपको अच्छी लग सकती हैं, आप एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर चीज़ यहाँ आपको एनॉइंग और बोरिंग, उबाऊ थकाऊ ही लगेगी, तो फिर इसमें टाइम वेस्ट करने का कोई फ़ायदा है नहीं। यहाँ अविका गौड़ हैं इंदू की भूमिका में, उन्होंने अच्छा काम किया है, या फिर अली रज़ा हैं, नंदू हैं, तो जो कलाकार हैं उन लोगों ने काम ठीक ही किया है। बहुत सारे कलाकार और भी दिखेंगे आपको। तो अभी सात एपिसोड आए हैं इसके, छोटे एपिसोड है बीस पच्चीस मिनट के आसपास के। और अच्छी बात यह है कि ये जो सीरीज़ है एकदम साफ़ सुथरी सीरीज़ है, कोई अब्यूजिव लैंग्वेज नहीं है, कोई इस तरह का सीन नहीं है। आप अगर चाहें तो फैमिली के साथ इसको देख सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इसको देखने में जो एक मज़ा है वो आपको पूरी तरह से आएगा नहीं, और मुझे भी नहीं आया, इसीलिए जो मेरी रेटिंग है वो है पाँच में से केवल दो की। तो दोस्तों आज इतनी ही बात। आपको ये रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। आपने अगर ये सीरीज़ देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।